दोस्तो आज हम ऐसा पक्षी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका पंख नहीं होता है इसका नाम है कीवी पक्षी दोस्तो कीवी पक्षी न्यूजिलेंड में पाए जाने वाला एक छोटा सा पक्षी है इसकी सबसे वड़ी खासियत यही है कि ये ना उड़ने वाले पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी है दोस्तों ना उड़ने वाला पक्षियों में कीवी के सिवाए सुतरमूर्ग और साथ लगबग पक्षियों की परजातिया सामिल है साथियो कीवी सिर्फ निवजी लेंड में ही पाय जाता है और यहां काराश्टी पक्षी भी घोसित किये हुए है साथियो आपको एक रोचक बात बता दे की निवजी लेंड के पूरे निवासियों को बिसो में अन्य भागों में कीवी के ही नाम से बुलाया जाता है वले कीवी पक्षी उड़ नहीं सकते लेकिन इनके पंख जरूर होते हैं लेकिन ये इतने छोटे होते हैं कि सरीर के फरों में ही छिप जाते हैं दोस्तो कीवी पक्षी अपनी लंबी चोंच के वज़ा से इने अपने सिकार को पकड़ने में आसानी होती है यह पक्षी अक्सर कीडे, मकोडे और फलो को ही खाना पसंद करता है साथियो कीवी पक्षी का संभो का मौसम जून से सुरू होकर मार्च में खतम होता है क्योंकि इस समय के दोरान इनके पास भोजन की अच्छी खासी उपलब्ध होती है दोस्तो नर्क कीवी पक्षी डेर साल की उम्र में और मादा कीवी पक्षी करीब तीन साल की उम्र में सिक्स करने लाइक हो जाते है यह पक्षी दुनिया के उन पक्षियों में से है जिनके अंडे और सरीर का वजन कानुपात दुनिया में सबसे जादा है दोस्तो मादा कीवी पक्षी के अंदर बच्चा अंडे के रूप में विक्सित होता है और वड़े अंडे के कारण मादा का पेट इतना फाइल जाता है कि ये जमीन को छूने लगता है दोस्तो कीवी पक्षी अंडा देने में धाई महिने का समय लगाता है मादा कीवी पक्षी एक वार में सिर्फ एक ही अंडा देती है और ये साल में दो से तीन अंडे दे सकती है दोस्तो एक सधारन कीवी पक्षी का वजन डेट से साड़े तीन केजी ग्राम तक होता है यह अन्य पक्षियों के विपरित कीवी के सरीर का अवस्तन तापमान 38 डिगरी सेल्सियस होता है जबकि बाकी जानवरों से 2 डिगरी कम और मनुस्य से 2 डिगरी जादा होता है दोस्तो आपको एक रोचक बात बता दे की यह पक्षी बहुत गुस्तैल होता है और अपने निवास स्थान को बचाने के लिए हर स्वंभव कोशिस करता है दोस्तो इस पक्षी को कीवी इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह पक्षी रात को क्यू क्यू की आवाज निकालता है और इस आवाज के कारण सुरू में लोगों ने इसे कीवी कहना सुरू कर दिया था और फिर इसे कीवी के नाम से ही जाने जाने लगा साथियों कीवी पक्षी का उम्र की बात की जाए तो यह पक्षी 40 साल की उम्र तक ही जीते हैं जबकि यह पक्षी कैद में महस्ती साल ही जी पाते हैं कीवी सिर्फ एक पक्षी नहीं बलकि एक फल का भी नाम है जो सायद आप सभी लोग जानती होंगे दोस्तों या पक्षी दुनिया के किसी भी चिडिया घर में नहीं पाय जाता है क्योंकि नीजी लेंड के सिवाए किसी और जगह की जलवाई इनके जीवन जीने के लिए अनकून नहीं होती है साथियों कीवी पक्षी हमेशा पेड़ों की खोकले तने या फिर जमीन के अंदर विल बना कर रहते हैं इस पक्षी को सुनने और सुनने की सकती बहुत तेज होने के बावजूद इनकी नजर थोड़ी कमजोर होती है साथियों ये पक्षी दीन के समय महर टू फिट की दूरी तक देख पाती है जबकि रात में ये छे फिट की दूरी तक देख पाती है कीवी पक्षी के कुल पांच फरजातिया पाए जाती है जिनमेंसे दो को असुरच्षित की स्रेणी में रख्या गया है और ये कभी भी खत्म हो सकती है साथियों कीवी पक्षी के सबसे वड़ा खत्रा जंगलों की लगतार हो रही कटाई और घातक किट नासकों के परियोग से हुआ है बाकी नुकसान इन्हें सिकारी पक्षीयों के दोरा भी होता रहता है दोस्तों पहले ये माना जाता था कि कीवी अस्टेलिया से न्यूजी लेंड आकर बस गई है लेकिन एक नई खोज से पता चला है कि ये अफिरका से निनाता रखते हैं और अफिरकी पक्षीयों के रिस्तेदार भी माने जाते है दोस्तों अब तक बैग्यानिक मानते हैं कि कीवी जैसे न उड़ने वाले पक्षीयों का विकास तेरह करोड साल पहले हुआ था लेकिन ताजा खोज बताती है कि ऐसा छे करोड साल पहले हुआ था साथियों एक आपको दिल्चस्प यों मदेजार बाते बता दू कि यह दुनिया का एक मात रहसा पक्षी है जिनकी चोंच के अंत में इनकी नाक यानि नासिक होता है साथियों हमें उमीद है कि आपको यह आर्टिकल जरूर पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के साथ सेर करिएगा और हमें कमेंड में जरूर बताएगा कि आपको यह कीवी पक्षी से जुड़े आर्टिकल कैसा लगा